Hello students, good morning and welcome to class 4th maths. Today we learn how we use a compass to draw a circle. एक कंपास इस तरह से आपको कंपास लेना है। ये कंपास है, इसमें आपको पेंसिल सेट करनी है यहाँ पे, ठीक है। इसमें डाल के पेंसिल को और इसको टाइटली कर लेना है। फिर ये नीडल होती है कंपास की, इस नीडल को एक जगह रखना है आपको और सर्किल ड्रॉ करना है। तो आप सर्किल ड्रॉ करेंगे, कहीं पे भी एक जगह आप इसको फिक्स कर दो और फिर सर्किल ड्रॉ करेंगे। ऐसे ही नीडल को नहीं घुमाना है, खाली पेंसिल को आप घुमाएँगे, ठीक है। तो जहाँ हमने नीडल रखी थी, ये वाला पॉइंट, जहाँ हमने नीडल रखी है उस पॉइंट को हम कहते हैं सेंटर। क्या कहते हैं? सेंटर। कल भी मैंने आपको बताया था और मैंने कहा था मैं ड्रॉ करके सिखाऊंगी, तो अब सबको ड्रॉ करना आना चाहिए। कंपास ले लेना सब घर पे और कंपास से ड्रॉ करने की प्रैक्टिस करना। और जहाँ से हम नीडल रख के ड्राइंग करते हैं उस पॉइंट को हम सेंटर कहते हैं। सेंटर का नेम भी होता है ओ, ठीक है। अब ये बाउंड्री है सर्कल की, जो लाइन हमने ड्रॉ की थी ये बाउंड्री लाइन है, इसको हम कहते हैं सरकमफ्रेंस। क्या कहते हैं? सरकमफ्रेंस, ठीक है। ये पॉइंट सेंटर वाला और सरकमफ्रेंस पे हम इसको कहीं पे भी जोड़ दें तो ये जो लाइन बन रही है इसको हम कहते हैं रेडियस। क्या नाम होता है इसका? रेडियस। और इसको हम स्मॉल are से डिनोट करते हैं, ठीक है। सेंटर से पास होती हुई ये सर्किल का सरकमफ्रेंस है, सरकमफ्रेंस से दूसरी साइड सरकमफ्रेंस के ऊपर ही दूसरे पॉइंट से टच हो गया और सेंटर से पास आउट होना है। इसका नाम होता है डायामीटर। क्या होता है? डायामीटर। ये सबसे बड़ी कोड है, सबसे बड़ी कॉर्ड है सर्किल की, ठीक है। This is the longest chord of a circle which is diameter. Diameter is the longest chord of circle. अब कॉर्ड क्या होता है? कॉर्ड वो होता है जहाँ सर्किल का सरकमफ्रेंस होता है, उस पे दो पॉइंट्स होते हैं, उन दो पॉइंट्स को जोड़ा जाता है, उसको कॉर्ड कहते हैं। चाहे वो यहाँ पे ही हो। ये सरकमफ्रेंस के टू पॉइंट्स हैं, इनको हमने इस लाइन से जोड़ दिया तो ये भी कॉर्ड होता है। क्या होता है? C H O R D, chord. तो ये तो स्मॉल कॉर्ड है और ये सबसे बड़ा, इससे बड़ा कोई कॉर्ड नहीं बन सकता। जब सेंटर से पास हो जाता है ना कोई लाइन तो वो डायमीटर बन जाता है और डायमीटर से बड़ी कोई कॉर्ड नहीं होती। इसके बाद आते हैं आर्क। यहाँ से लेकर देखो, मैं इसको दूसरी डिज़ाइन में ड्रॉ कर रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। यहाँ से यहाँ तक एक आर्क है, इसको माइनर आर्क कहते हैं क्योंकि ये छोटा है, माइनर आर्क। और ये वाला पोर्शन, ये पोर्शन बड़ा है तो इसको कहते हैं मेजर आर्क। क्या कहते हैं? मेजर आर्क। बड़े को तो मेजर बोलते हैं, छोटे को माइनर बोलते हैं। ठीक है, अब इस आर्क का नेम भी होना चाहिए, तो उसके लिए हम सबको नेम दे देते हैं। पहले ये ए पॉइंट हो गया, ये बी पॉइंट हो गया, ये सी, ये डी, ये ई। ठीक है, तो डी और ई इसके बीच में एस कर दो, इसमें आर बना दो, तो डी एस ई, देखो डी एस ई ये माइनर आर्क है। ठीक है, और मेजर आर्क का नाम क्या हो जाएगा? D R E, D R E major arc का नेम हो गया। ठीक है, तो ये कुछ पार्ट्स हैं सर्किल के जो हमने आज सीखे। एक बार मैं रिकॉल कर रही हूँ। सबसे पहले तो सेंटर में जो पॉइंट जहाँ हमने नीडल रखी थी कंपास की, उसको हम कहते हैं सेंटर। सेकंड हमने सीखा सरकमफ्रेंस, इसकी बाउंड्री। थर्ड रेडियस, सरकमफ्रेंस के ऊपर जो लाइन टच हो रही है सेंटर से, उस लाइन को रेडियस कहते हैं। Fourth diameter, fifth chord, sixth minor arc, seventh major arc. ठीक है, अभी आपके कोर्स में खाली इतना ही है, तो ये पार्ट्स आप लर्न कर लेना और इसको एक बड़े से चार्ट पेपर में ड्रॉ करना। तो वो जब हमारी स्कूल ओपन होगी हम हमारी क्लासेस में लगाएंगे और उसके मार्क्स भी मिलेंगे। तो ये आपका असाइनमेंट भी हो जाएगा, प्रोजेक्ट भी हो जाएगा। एक बड़ी सी शीट लेना चार्ट की और उसके ऊपर आपको ये पिक्चर ड्रॉ करनी है और रिटर्न भी आपको नेम्स देने हैं। ठीक है, तो इससे आपको समझ में भी आ जाएगा और आपका प्रोजेक्ट भी रेडी हो जाएगा। Okay, do this at your home. Thank you.